शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
Major Vijay Malhotra reporting sir.
Come, sit down.
Thank you
Yes, Vijay.
sir. पिछले महीने बॉर्डर पोस्ट पर हथियार ले जाने वाले ट्रक का एक्सीडेंट और आर्म्स डिपो में लगी आग की इंक्वायरी का जो टास्क आपने मुझे दिया था, मैंने उसकी रिपोर्ट तैयार कर ली है।
So what's the outcome?
Sir, पता चला है कि कोई हादसा नहीं बल्कि एक साजिश थी जिसका मकसद था हथियारों की चोरी।
इसका मतलब इस रैकेट में हम में से कुछ लोग शामिल हैं। ये केस हमें मिलिट्री इंटेलिजेंस को सौंपना होगा।
सर, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है। कल जो हथियारों से भरा ट्रक जाने वाला है उसे बॉर्डर पोस्ट पर पहुंचाने की जिम्मेदारी मुझे सौंप दी जाए।
अगर इस बार ऐसा कुछ होता है तो हथियारों के लुटेरे बेनकाब हो जाएंगे।
ओके।
पापा, ये प्लेन उड़ता क्यों नहीं है?
आए, बड़े बुर्बक है भाई हमरे बेटे। अरे खिलौना कभी उड़ता है का?
तो मुझे उड़ने वाला प्लेन दिला दो ना।
अरे आप बड़े तो हो जाइए जी, फिर देखिए लोगों के पास इतना कार नहीं होगा जितना आपके पास हवाई जहाज होगा। जाइए, फिलहाल इसी से काम चलाइए, जाइए। हाँ।
इसके दिमाग में ऐसी बातें भरने की जगह अगर ABCD भरते तो आज कम से कम अपना नाम लिखना तो सीख जाता।
अरे सीख लेगा जी, ABCD कौन सा इंडिया छोड़कर जा रही है।
लेकिन उसकी उम्र तो जा रही है, इतना बड़ा हो गया है ना आपने कभी उसे कोई किताब दिखाई ना उसने कभी कोई स्कूल देखा। आपको जरा भी फिक्र नहीं होती इस बात के लिए?
अरे भाऊजी, जितना पैसा पढ़ाई में खर्च करोगी उतने की दो चार भैंस खरीद लो। दूध मलाई खाए के बचवा हमार जैसा पहलवान हो जाएगा और भैया जैसा विद्वान हो जाएगा, तुम बिलीव नहीं करोगी।
क्या हुआ बलदेव?
बड़ भैया, डीके साहब एक अर्जेंट मीटिंग बुलाए।
ये काय की मीटिंग है जी?
ये तो हम पूछा नहीं, बस इतना मालूम है कि सबको बुलाए हैं और सूबेदार प्रताप सिंह भी आ रहे हैं।
अरे वो तो ठीक है, लेकिन पिछली बार जो डीके साहब को हथियार पहुंचाए थे उसके पैसे का क्या हुआ?
अरे दिए हैं ना, ये पेटी भर के दिए हैं।
ये कितना है रे?
बड़ भैया, इतना गिनती तो हम नहीं जानता हूं, तुम कहो तो वजन करके देख लेते हैं, पेटी के साथ 7-8 किलो तो होगा जरूर।
अरे नहीं नहीं, इसका कोई जरूरत नहीं। तुम जाकर नुक्कड़ पर इंतजार कर, हम कपड़ा बदल कर आता हूं।
हाँ
आप वही ड्यूटी कर रहे हैं ना जिसके लिए सरकार ने आपको ये वर्दी दी है?
अरे तुमको नहीं मालूम का जी, ड्यूटी ही तो कर रहा हूं।
कर रहे थे, अब नहीं कर रहे हो। पहले 3000 रुपए हर पहली तारीख को आ जाते थे, अब किसी भी तारीख को लाखों रुपए आ जाते हैं। मैं पूछती हूँ क्यों? क्या कमी है हमारी जिंदगी में?
का जाहिल औरत है भाई, हम जीना चाहता हूं, ऐस करना चाहता हूं।
अपने देश को बेचकर।
तो तुम क्या चाहती हो? जीवन भर बंदूक उठाए घूमता रहूं और एक दिन दुश्मन की गोली छाती में लेकर मर जाऊं? अरे विधवा होने का बहुत अरमान है का?
वो विधवा सुहागन से ऊंची होती है जिसका पति देश के आन पर शहीद होता है। मैं आपको गोली खाकर मरते तो देख सकती हूँ, आपके माथे पर गद्दारी का दाग नहीं देख सकती।
शांति,
आखिरी बार कह रही हूँ, मेरे साथ वफा भले ही ना करो, लेकिन वतन के साथ गद्दारी करोगे तो कभी माफ नहीं करूंगी।
माँ,
हमका सिखाने की कोशिश मत कर, पैसा के लिए हम बीबी को भी छोड़ सकता हूं।
भैया, सूबेदार प्रताप सिंह जी आ गए।
क्या हुआ सिन्हा? हमेशा तो डीके लूटने के बाद हथियारों की डिलीवरी लेने आते थे, आज अचानक लूटने से पहले कौन सी मीटिंग करने आ रहे हैं?
हमने ये मीटिंग इसलिए बुलाई है कि कल तुम लोगों के चार्ज में जो हथियारों का ट्रक बॉर्डर पर जाने वाला है, उसे तुम लोग आसानी से नहीं लूट सकते,
क्यों?
क्योंकि तुम पर एक और इंचार्ज आ रहा है, मेजर विजय मल्होत्रा,
ये खबर आपको कहां से मिली सर?
हमारे चौथे पार्टनर जसवंत दलाल से, जो मेजर का ड्राइवर है।
मेजर विजय मल्होत्रा तो बहुत सख्त ऑफिसर है, उसके रहते हुए टिरक तो का एक ठो कीला नहीं निकाल सकते।
ऐसे मौके बार बार नहीं आते। ट्रक में लेटेस्ट और हाथों हाथ बिकने वाले 10 करोड़ के हथियार हैं। हम चारों पार्टनर्स को 2.5-2.5 करोड़ मिल सकता है।
2.5 करोड़?
चाहे कुछ भी हो, हम उन हथियारों को हासिल करके रहेंगे।
Best of luck gentleman.
तोप और टैंकों से खेलने वाले फौजी पुलिस के तमंचों से डरा नहीं करते मिस्टर टीनू। <laughs> ए या,
कमाल है यार, मैं इतने चुपके से आया फिर भी तुझे पता चल गया।
और क्या, हम फौजियों की दो नहीं चार आंखें होती हैं।
<laughs> नमस्कार भाभी जी।
अरे भाई साहब आप आज ये अचानक कैसे आना हुआ?
Shri Dinesh Kapoor, sub inspector of police, Delhi से सीधा आप लोगों के पास एक खुशखबरी सुनाने आए हैं।
सुना दीजिए।
बिल्कुल नहीं, सबसे पहले आपके हाथ का बना हुआ बढ़िया सा अच्छा सा नाश्ता, उसके बाद खुशखबरी।
डन।
खुशखबरी यह है कि मेरा प्रमोशन हो गया है और 4 रोज के अंदर मुझे मुंबई में ड्यूटी ज्वाइन करनी है।
अरे वाह, कॉन्ग्रेचुलेशंस।
Thank you भाभी।
Tinu, all the best.
Thank you. और इसी खुशी में हम लोग आज शाम की फ्लाइट से शिमला जा रहे हैं।
ये रहे फ्लाइट के tickets. Mister Vijay Malhotra, Mrs Geeta Malhotra, master Raju Malhotra and mister Dinesh Kapoor.
यार दीनू, हम लोग नहीं जा पाएंगे।
देख, मैंने राजू को प्रॉमिस किया था कि वो फर्स्ट आएगा तो हम सब लोग हिल स्टेशन जाएंगे।
आज जो कंसाइनमेंट के ट्रक्स बॉर्डर जाने वाले हैं उनका इंचार्ज मैं हूं।
तो ठीक है, उसका चार्ज तो किसी और को दे दे।
अगर ये चार्ज ऑफिसर ने दिया होता तो मैं किसी और को सौंप देता। मेरे दोस्त, ये असाइनमेंट मैंने खुद मांग कर ली है।
<laughs> यार तूने तो मेरा सारा प्लान ही खराब कर दिया। कोई बात नहीं, मैं आज ही मुंबई चला जाता हूं।
Jaswant Lal reporting sir. Jeep तैयार है सर।
तुम रुको, मैं आ रहा हूं। गाड़ी रोको। ड्राइवर, गाड़ी पीछे लो।
सर।
ये ट्रक क्यों रोक दिया?
सर, डिफरेंशियल का ऑयल लीक हो गया, इसलिए व्हील जाम हो गया।
मैं हेडक्वार्टर्स को कांटेक्ट करने की कोशिश करता हूं। हेलो हेलो, वायरलेस को क्या हो गया? सूबेदार साहब।
सर।
यहां इस ट्रक की सिक्योरिटी के लिए आपके साथ कुछ जवान रुकेंगे।
सर।
बाकी ट्रक्स और जवान मेरे साथ आगे चलेंगे। पासी की चौकी से मदद लेकर आता हूं।
सर।
कोई शक?
No sir.
पीछे पीछे पीछे।
जल्दी रखो संभाल के।
हरामज़ादो, यह हथियार किसी राजा की तिजोरी में जमा सोने से नहीं, बल्कि 90 करोड़ हिंदुस्तानियों के खून पसीने से कमाए पैसों से बनवाए जाते हैं। देश की रक्षा करने की शपथ लेकर देश को लूटने वालों, तुम्हारे जिस्म पर इस वर्दी का होना इस वर्दी का अपमान है।
हमें अरेस्ट करके आपको 2-4 तांबा पीतल के मेडल के सिवाय और कुछ नहीं मिलेगा। हमारा पार्टनर बन जाओ, हम आपको आधा हिस्सा दे देंगे।
तुम मुझे खरीदना चाहते हो बास्टर्ड?
बिकता कौन नहीं है मेजर साहब, सब बिकाऊ हैं, सब खरीदे जाते हैं। फिर ऐसे माहौल में हम फौजी ईमानदार बनकर क्या कर लेंगे?
खामोश! अकेले हम फौजियों की ईमानदारी से ही तिरंगे की आबरू बची है, वरना देश का वजूद मिट जाता। सूरज के आकाश में डूबने से लोग नहीं सोते, सरहदों पर जब हम जागते हैं तब देश चैन की नींद सोता है। अगर हम ही अपने फर्ज और जमीर का सौदा कर बैठे तो तिरंगे की जगह किसी और रंग का झंडा आ जाएगा। You are under arrest.
सर, ऑस्ट्रेलिया से इंटरपोल का फैक्स आया है।
फौरन एसीपी दिनेश कपूर को मैसेज दो, मुझे अर्जेंट मीटिंग करनी है।
Good morning sir.
Morning, please sit down.
Jaswant Dalal reporting sir.
ये जसवंत दलाल है। ऑस्ट्रेलिया इंटरपोल से खबर मिली है कि दुनिया में गैरकानूनी ढंग से हथियारों का बिजनेस करता है और ये आज स्टेट फास्ट कार्गो शिप से मुंबई आ रहा है। अगर हम उसे पकड़ लें तो यहां गैर कानूनी ढंग से हथियारों का बिजनेस करने वालों के बारे में हमें उससे पता लग सकता है। मैंने ये सीक्रेट मीटिंग इसलिए बुलाई है कि इसकी खबर बाहर किसी को ना होने पाए, वरना जसवंत से जुड़े हुए लोग जिन्हें उसके पकड़े जाने से खतरा हो सकता है उसे खत्म करवा देंगे। मिस्टर कपूर, जसवंत को पकड़ने का ऑपरेशन आपके अंडर में होगा और हमें वो हर हाल में जिंदा चाहिए, जिंदा।
Okay sir.
हेलो,
फैक्स मिला?
मिला।
पुलिस को यह आदमी जिंदा चाहिए। तुम्हें क्या करना है तुम अच्छी तरह जानते हो। एक बात का ध्यान रखना, जसवंत किसी भी कीमत पर पुलिस के हाथ में नहीं आना चाहिए। और हाँ, इसमें मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूंगा।
ठीक है।
Is everything ready?
Yes sir, Jaswant भाग नहीं सकता। शिप के चारों तरफ वर्कर से ज्यादा पुलिस के आदमी हैं। सर, जसवंत आ गया है। मूवमेंट शुरू करूं?
यस।
कौन हो तुम? क्या चाहते हो?
तुम्हें बचाना।
मुझे किसे खतरा है?
जिससे हर मुजरिम को होता है। जो बाहर घूम रहे हैं वो वर्कर्स नहीं, पुलिस है।
पुलिस?
पुलिस वालों की पहचान उनके कपड़ों से नहीं, जूतों से होती है। अगर तुम यहां से निकलना चाहते हो तो जैसा मैं कहता हूं वैसा करो।
ओके।
सर, जसवंत कहीं नजर नहीं आ रहा है।
यहाँ कोई नहीं है सर।
हेलो सर, जो कंटेनर बाहर आ रहा है जसवंत उसी में है, उसके साथ एक आदमी और है। सर अगर आप ऑर्डर दें तो कंटेनर को घेर ले। Hello hello,
Yes.
All unit alert, जो कंटेनर बाहर आ रहा है उसे चारों ओर से घेर लो।
कंटेनर रोको,
रोक दो कंटेनर।
कंटेनर नीचे लाओ।
कोई गोली नहीं चलाएगा, हमें ये जिंदा चाहिए।
गुड। <laughs> यहां तक मैंने वो किया जो तुमने कहा, अब तुम वही करोगे जो मैं कहूंगा। गाड़ी रोको, रोको, आउट, कम ऑन, हाथ ऊपर, अप, मूव, गुड। तुम आदमी काम के हो, लेकिन मेरा उसूल है, काम खत्म, आदमी खत्म।
और मेरा उसूल है, आदमी खत्म, काम खत्म।
सॉरी नहीं, वो किलर चाहिए। एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, बाहर जाने के सारे रास्ते सील कर दीजिए। और याद रहे, वो इस शहर से बाहर नहीं जाना चाहिए, समझे?
एक मिनट का रोड प्लीज।
यस।
आप हिंदुस्तानी हैं?
आपने मुझे पहचाना?
नहीं।
नहीं? अभी?
<laughs> नहीं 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 पहचाना। आप रोने क्यों लगे?
ये बहुत दुख भरी कहानी है भैया। एक बार कुंभ का मेला लगा हुआ था।
यहाँ ऑस्ट्रेलिया में?
नहीं, इंडिया में। मैं और मेरा जुड़वा भाई सोहन, मैं मोहन, वो बाएं था मैं दाएं था, और बीच में नहीं, बाप था।
तुम्हारी माँ थी?
हम तीनों खुशी खुशी जा रहे थे तो अचानक वो मेरी बैग लेके भागा।
कौन बाप?
नहीं, चोर।
ओह।
मैं कुछ नहीं कर सका, मैं चिल्लाया बापू वो बैग लेके भाग रहा है, वो भी उसके पीछे भागा।
कौन बाप?
मेरा भाई। चोर आगे था, मेरे भाई पीछे था। चोर आगे, मेरे भाई पीछे, दोनों भाग रहे थे। मैं चिल्ला रहा था और वो धड़ाम से गिर गया।
तुम्हारा भाई?
मेरा बाप। <laughs> वो पिया हुआ था, पुलिस ने आकर उसको पकड़ लिया।
चोर को?
मेरे बाप को, और उसे मारने लगे।
पर तुम्हारे बाप को क्यों मारने लगे?
वो उन्हें चोर समझ रहे थे, इतने में वो भाग गया।
चोर?
मेरा भाई। तब से उसको आज तक ढूंढ रहा हूँ।
चोर को?
नहीं, मेरे भाई को।
कमाल है, लेकिन आपका भाई इंडिया में खोया, आप उसे यहां क्यों ढूंढ रहे हैं?
अरे भाई खोया होता तो बात अलग थी ना, वो तो मौका देख के भाग गया है। और उसे कोई ज्यादा शौक नहीं था, सिर्फ दो ही शौक थे, एक तो कंगारू देखने का और एक पॉकेट मारने का। अब आप ही बताइए, पॉकेट मारने के लिए ट्रैम से कोई अच्छी जगह है? इसलिए मैंने ये ट्रैम कंडक्टर की नौकरी कर ली। सोचा कभी ना कभी यहाँ पॉकेट मारने आएगा और उसे देख लूंगा और उससे मिल लूंगा। आ गया तुम्हारा स्टेशन।
तुम्हारा भाई? ओह।
सुनिए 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 सुनिए, अगर वो नालायक जिसकी वजह से मैं दर दर की ठोकरें खा रहा हूँ, अगर वो मिल जाए ना तो ये दे देना मेरा कार्ड।
कौन चोर को?
मेरे भाई को, सोहन को भेजा घुमा दिया मेरा यार इस आदमी ने। He's turning my head.
What, me?
No, मेरे बाप ही।
मेरे ख्वाबों में जो आए, मेरी नींदों को चुराए, मेरे ख्वाबों में जो आए, मेरी नींदों को चुराए, मेरा दिल धड़काए, मेरा होश उड़ाए। ओ साजन, ओ साजन, आएगा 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 साजन। लहराई झूम के मस्ती क्या छा गई, देखा जो आईना मैं तो शर्मा गई। बदला ये रूप मेरा ऐसे, बदली में धूप खिले जैसे। पहली बहार का नशा है, आंखों में प्यार का नशा है। मुझे ऐसे तड़पाए, मुझे वैसे बहकाए, मुझे ऐसे तड़पाए, मुझे वैसे बहकाए, मेरा दिल धड़काए, मेरा होश उड़ाए। हो साजन, साजन, आएगा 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 साजन।
होठों को चूमने, बाहों को थामने आएगा एक दिन वो मेरे सामने। मेरा महबूब मेरा यारा होगा वो चांद से भी प्यारा। कह दूंगी साथ लेके जाए, डोली बारात लेके आए। मुझे सीने से लगाए, हो मुझे सांसों में बसाए, मुझे सीने से लगाए, मुझे सांसों में बसाए, मेरा दिल धड़काए, मेरा होश उड़ाए। ओ साजन साजन आएगा आएगा आएगा, साजन साजन।
शीतल, आज के वैलेंटाइंस डे के फंक्शन में मिस वैलेंटाइन कौन बनेगी?
मैं ही बनूंगी। हंसती क्या है? हाँ?
Oh my God, accident!
Oh shit!
Oh my God, my tail light, my tail light! हाँ, ये मेरी नई गाड़ी थी।
Preeti, cool down, cool down.
Oh God, oh God! You! तुमने मेरी गाड़ी डैमेज कर दी। तुम इंडियंस को जब गाड़ी चलानी नहीं आती तो दूसरे देश में आकर गाड़ी क्यों चलाते हो? अपने देश में जाकर बैलगाड़ी क्यों नहीं चलाते?
ओए मैडम, आजकल इंडियंस जेट हवाई जहाज और स्पेस में रॉकेट चला रहे हैं। और रही बात डैमेज की, तो आपने ब्रेक मारा, आपका ब्रेक लग गया, मैंने मारा नहीं लगा, जरा सी बात है।
ये जरा सी बात है?
चलो थोड़ी बड़ी होगी, लेकिन इतनी बड़ी नहीं कि विक्की उसका नुकसान नहीं दे सकता। बोलो कितना हुआ? हाँ, 50, 100, 200, 300, 400, 500। तुम भी क्या याद रखोगी, किसी रईस हिंदुस्तानी से तुम्हारा पाला पड़ा था। ये लो।
Thank you.
You लोफा, तुम्हारी हिम्मत कैसे है मुझे टच करने की?
कपड़े रीटा के और बातें सीता की।
Police, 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 police!
Excuse me madam, ये इंडिया नहीं ऑस्ट्रेलिया है। क्या पंगा ले लिया आपने? बीच सड़क पर गाड़ी रोककर बातें कर रहे हैं। अगर बातें कर रहे हैं तो गार्डन में जाइए, प्यार मोहब्बत की बातें कीजिए, नाचिए, गाइए, कूदिए, मेरे बापा कुछ नहीं जाता। Try to understand my problem.
Officer, हम लोग प्यार मोहब्बत की बातें नहीं कर रहे हैं। इन्होंने मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट करके डैमेज किया है। देखिए, please arrest him.
ओह, तो आप दोनों को मेरे साथ पुलिस स्टेशन चलना पड़ेगा।
प्रीति, क्यों बेकार में टाइम वेस्ट कर रही है? ऑफिसर, हम अपनी कंप्लेंट वापस ले लेते हैं।
वेरी इंटेलिजेंट girl, ये इससे कहते हैं अंडरस्टैंडिंग।
Thank you, thank you.
कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। Try to understand my problem, okay?
I'll see you.
कब और कहां?
Shut up!
ये हाँ मैं
तुम? तुम्हारा कोई भाई है?
है?
जुड़वा?
हाँ
बचपन में कुंभ के मेले में खो गया था।
हाँ।
अरे मैं उसे मिल चुका हूं।
कहाँ?
जानते हैं वो ट्राम कंडक्टर बन गया और तुम्हें ढूंढ रहा है।
अरे वो ट्राम कंडक्टर मैं ही हूँ, मोहन। आप सोहन की बात कर रहे हैं। मैंने सोचा सोचा कि वो पॉकेट मार से तरक्की करके कार चोर बन गया होगा और किसी की कार चोरी करके सिग्नल तोड़ के भागेगा और मैं उसे पकड़ लूंगा। यही सोच के मैं ट्रैफिक पुलिस बन गया। हे भगवान, ये कुंभ मेला तूने क्यों बनाया? क्या? अरे no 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 no, yes please go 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 go, yeah come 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 come, चल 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 चल।
Friends, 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 today is Valentine's Day, यानी कि प्रेमियों का दिन। जैसे कि आप सब जानते हैं, हर साल हम इंडिया क्लब में मिस्टर वैलेंटाइन और मिस वैलेंटाइन चुनते हैं और इस साल की मिस वैलेंटाइन है miss Preeti.
Congrats. Thanks.
Preeti, please come up. Welcome and congratulations.
Thank you.
और अब फ्रेंड्स, आप में से जो प्रीति के 3 सवालों का जवाब देगा उसे मिस्टर वैलेंटाइन चुना जाएगा और उसे मिस वैलेंटाइन के साथ डांस करने का और इनके खूबसूरत हाथ को चूमने का मौका दिया जाएगा। Quiet, quiet, quiet please. Preeti की एक छोटी सी शर्त और है, अगर आप इनके सवालों के जवाब नहीं दे पाए तो चूमने के लिए इनके हाथ नहीं, इनकी खूबसूरत सैंडल होगी। क्या हुआ? क्या आप में से कोई भी इनके सवालों का जवाब नहीं दे सकता?
मैं जवाब दूंगा। Vicky।
Good, give him a big hand.
ओए पंगा बातले पापे, कहीं हार गया तो सैंडल चुमनी पड़ेगी।
ओ फिक्र ना कर पापे, जो ऊपर से नीचे तक चूमने के लिए हो उनका सर क्या और पांव क्या। सवाल पूछिए।
हाँ, तो पहला सवाल, प्रीति का मनपसंद फल यानी कि फ्रूट कौन सा है?
वैसे तो दुनिया का सबसे मीठा फल मेहनत का होता है, लेकिन अपनी ये मिस वैलेंटाइन तो मेहनत से मीलों दूर है, इसलिए इनकी पसंद का फल आम, संतरा या मौसम्बी तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि उन्हें खाने के लिए छीलने की मेहनत करनी पड़ती है। इसलिए इनकी पसंद का फल वो है जो सीधा मुंह में डाला और कप, यानी कि अंगूर।
Right, absolutely right.
Thank you, thank you. Next question please.
और अब दूसरा सवाल, प्रीति का फेवरेट स्पोर्ट यानी कि खेल कौन सा है?
अब जैसा आदमी का नेचर होता है उसे वैसे खेल पसंद आते हैं, और इनका नेचर तो लड़ाई झगड़ा और मारपीट का है, इसलिए इन्हें WWF की कुश्ती पसंद है।
खूब, बहुत खूब। This is the right answer.
Thank you, thank you.
इनसे कहो सीधा सीधा जवाब दे, घुमा फिरा के बोलने की क्या जरूरत है?
ओए घुमा फिरा के देता है तो क्या हुआ, देता तो सही है ना।
<laughs>
Next please.
और अब आखिरी सवाल, प्रीति को दुनिया के 7 अजूबों में से कौन सा अजूबा सबसे ज्यादा पसंद है?
माफी चाहता हूं, लेकिन यह जवाब भी मुझे कुछ घुमा फिरा कर ही देना पड़ेगा।
हाँ हाँ चलेगा।
इन्हें जो अजूबा पसंद है वो इनकी समझ से बिल्कुल अलग है। यह खुद तो प्यार के नाम से भी नफरत करती हैं और पसंद उस अजूबे को करती हैं जो प्यार की निशानी है, यानी symbol of love, Taj Mahal.
And he is right. इस साल के मिस्टर वैलेंटाइन है mister Vicky.
Thank you, thank you. दोस्तों, मिस वैलेंटाइन ने तो 3 मामूली से सवाल पूछे। वैसे आज वैलेंटाइन के दिन सवाल ही पूछने थे तो दिल जिगर जान के पूछती तो मैं वो भी बता देता कि इनके दिल में क्या है।
My foot.
देखो, तुम्हारे सीने में जो दिल है वो हिंदुस्तानी है और हिंदुस्तानी दिल आवारा नहीं होता। ये चाहता तो सारी दुनिया को है, लेकिन मिटता किसी हिंदुस्तानी पर है।
आज के वैलेंटाइन डे में आप सब शामिल हो सकते हैं। Come on Preeti, come on Vicky.
तेरा रंग बल्ले बल्ले, तेरी चाल बल्ले बल्ले, तेरा रूप बल्ले बल्ले, तेरे गाल बल्ले बल्ले। देखा तुझे तो मुझे प्यार हो गया है, तेरे ख्यालों में ये दिल खो गया।
ओ नहीं ओ नहीं ओ, ओ नहीं ओ नहीं ओ, नहीं ओ नहीं ओ, मैनू दिल तेरा नहीं ओ चाहिदा। ओ नहीं ओ नहीं ओ, मैनू दिल तेरा नहीं ओ चाहिदा। ओ नहीं ओ नहीं ओ, मैनू दिल तेरा नहीं ओ चाहिदा, नहीं ओ चाहिदा। एक तू ही मेरे नाल नहीं ओ नहीं ओ जचदा, ओ एक तू ही मेरे नाल नहीं ओ नहीं ओ जचदा।
हाँ ढोल जानी ढोल जानी, मेरे पास आ तेरी मेहरबानी।
झूठ बोलना झूठ बोलना, नीयत में है तेरी बेईमानी।
ओए कुर्ती तेरी छींट दी, दुपट्टा तेरा लहरिया। ओए कुर्ती तेरी छींट दी, दुपट्टा तेरा लहरिया, हिंदुस्तानी रानी बन जा राजा की तू गोरिया।
मैं कुड़ी पंजाब दी, मेरा रेशम दा रुमाल वे। मैं कुड़ी पंजाब दी, मेरा रेशम दा रुमाल वे, जिंदगी भर भूलेगा ना कर दूंगी वो हाल वे।
ओ नहीं ओ नहीं ओ, ओ नहीं ओ नहीं ओ, नहीं ओ नहीं ओ तेरे बिन दिल नहीं ओ लगदा, नहीं ओ नहीं ओ तेरे बिन दिल नहीं ओ लगदा, नहीं ओ नहीं ओ तेरे बिन दिल नहीं ओ लगदा, नहीं ओ लगदा। तुझे देखते ही हाय दिल मेरा नचदा, तुझे देखते ही हाय दिल मेरा नचदा।
ना देख चले चले दिल फेंक चले चले, मुझे छोड़ चले चले ना छेड़ चले चले, पागल दीवाना दिलदार हो गया, इसको संभालो ये बेकार हो गया।
मेरा यार बल्ले बल्ले, दिलदार बल्ले बल्ले, इनकार बल्ले बल्ले, इकरार बल्ले बल्ले। देखा तुझे तो मुझे प्यार हो गया, हाय तेरे ख्यालों में ये दिल खो गया।
हो नहीं हो नहीं हो, हो नहीं हो नहीं हो, नहीं हो नहीं हो, मैनू दिल तेरा नहीं हो चाहिदा, हो नहीं हो नहीं हो, मैनू दिल तेरा नहीं हो चाहिदा,
हाय नहीं ओ नहीं ओ तेरे बिन दिल नहीं ओ लगदा, नहीं ओ लगदा, तुझे देखते ही हाय दिल मेरा नचदा।
हो नहीं हो नहीं हो, मैनू दिल तेरा नहीं हो चाहिदा,
हो तुझे देखते ही हाय दिल मेरा नचदा।
हो नहीं हो नहीं हो, मैनू दिल तेरा नहीं हो चाहिदा।
हाँ, तू देखना शीतल, मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। हाँ हाँ मामा,
बिल्कुल मत छोड़ना, इतना हैंडसम, इतना इंटेलिजेंट लड़का दोबारा नहीं मिलेगा।
बकवास मत कर शीतल, उसने मेरे 3 सवाल का जवाब क्या दे दिया, तू उस गवार को इंटेलिजेंट समझने लगी। हाँ।
कमाल कर दिया उसने। उसने तो वो बातें भी बता दी जो मैंने नहीं बताई थी।
क्या ये सारी बातें तूने उसे बताई थी?
हाँ।
शीतल की बच्ची, मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। रुक जा, रुक जा।
Good luck.
Waiter.
Yes sir.
Table number 7 कौन सा है?
टेबल नंबर 7 वो है, लेकिन साहब उस पर बैठना मत।
ये ले तेरी Pepsi.
Thanks.
I am sorry sir.
तुम?
हाँ मैं।
तुम्हारा कोई भाई है?
हाँ।
जुड़वा?
हाँ।
बेचारा न जाने कहां कहां भटक रहा है तुम्हारे लिए।
कहाँ है वो?
ट्रैफिक हवलदार बन गया वो।
ट्रैफिक? अरे वो मैं ही था।
पर तुम तो पुलिस में थे।
पुलिस में था, वो नौकरी करके भी देख लिया, मगर मोहन का सोहन से कोई मिलन नहीं हुआ। फिर ये वेटर बन गया मैं। उसे एक चीज का बहुत शौक था, मुजरा सुनने का, और यहाँ तो अंग्रेजी मुजरा चलता है, इसलिए मैं नौकरी कर ली। मैं ये सोच रहा हूँ कभी ना कभी वो यहाँ आएगा और मेरी मुलाकात। नहीं, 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 आप प्लीज इस टेबल पर बैठिए, प्लीज।
विकी!
आप किसी और टेबल पर बैठ जाइए, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ।
पागल यहाँ भी आ गया। कहीं तूने तो इसे नहीं बताया था कि हम यहाँ आने वाले हैं?
तेरी कसम, मैंने इस बार कुछ नहीं बताया।
आप इस टेबल पर इसलिए नहीं बैठ सकते हो क्योंकि ये जोजो की टेबल है।
कौन जोजो?
अरे शहर के सबसे खतरनाक आदमी का बेटा। वो हमेशा हंसता रहता है। <laughs> ऐसा कुछ।
हंसना तो सेहत के लिए अच्छा होता है।
हंसना सेहत के लिए अच्छा होता है ये मैं भी जानता हूँ, लेकिन जब उसकी हंसी रुक जाती है ना तो लोगों की सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। और जब उसकी टेबल पर कोई और बैठ जाता है ना तो उसकी हंसी एकदम से रुक जाती है। फिर जानते हो क्या होता है?
क्या होता है?
ये होता है ये। और इनका कसूर सिर्फ इतना ही था कि ये लोग इस टेबल पर बैठ गए थे, बस जोजो ने देखा और इनको मार फाड़ कर कटपीस बना दिया।
आइडिया। शीतल, इसको पिटवाने का इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा।
हाँ, अरे रहने दे, कहीं ऐसा ना हो सब कुछ उल्टा हो जाए।
और अगर मैंने उसे पिटवा दिया तो?
लगी 100-100 की शर्त।
लगी। यस।
मैं नहीं चाहता हूं कि आप जैसे अच्छे आदमी का फोटो इसमें लगे। मेहरबानी करके यहां से उठ जाओ मेरे बाप, वो आगे तोड़ फोड़ करेगा।
Hi Vicky,
मेरी बात सुनो।
क्या बात है, आज सूरज पश्चिम से कैसे निकला?
May I join you please?
हाँ हाँ, बैठिए बैठिए।
नहीं, आप यहाँ कहाँ ज्वाइन हो रही है मेम साहब? अरे इस टेबल पर जो ज्वाइन होता है उसके सारे जॉइंट्स निकल जाते हैं। आप किसी और टेबल पर ज्वाइन हो जाइए प्लीज।
मोहन, ये क्या हो रहा है? जानते नहीं कस्टमर्स के साथ कैसे बात की जाती है?
ये 7 नंबर टेबल है सर।
तो क्या हुआ?
ये जोजो की टेबल है।
यहाँ खड़े खड़े क्या कर रहे हो? जोजो के आने का टाइम हो गया है, उसका ऑर्डर लेकर आओ।
कौन जोजो? जोजो!
देखिए, मैं इस होटल का मैनेजर हूँ, आप यहाँ से प्लीज उठ जाइए, ये टेबल रिजर्व्ड है।
अगर ये टेबल रिजर्व थी तो आपको इस टेबल पर रिजर्व की प्लेट लगानी चाहिए थी।
आप लोग नहीं जानते, जोजो बहुत डेंजरस आदमी है।
आप क्या समझते हैं, अगर वो डेंजरस है तो मिस्टर विकी भी डबल डेंजरस हैं। क्यों विकी?
हाँ हाँ, डबल क्या ट्रिपल डेंजरस हूँ। अब तो यहां से बिल्कुल नहीं हटेंगे, चाहे जोजो आए या भोभो आए। आइए आइए, बैठिए। अरे बैठिए बैठिए।
Excuse me please.
लगता है इन्हें आपकी शक्ल पसंद नहीं आई।
ऐसा फंसाया है कि यहाँ से सीधा हॉस्पिटल जाएगा।
अरे चल चल।
ढक्कन निकल गए। बहुत भूख लगी है।
मर गई शीतल। Let me go! छोड़ो मुझे! Put me down! बचाओ please! Help! Let me go! Let me go!
हम जरा ये क्या गए, तुम अपनी औकात पे आ गए। माना कि ये हमें फंसाना चाहती थी, इसका यह मतलब नहीं कि इसे अपने बाप का माल समझकर ले जाओ।
तुम्हारी वजह से जो इनका नुकसान हुआ है उसके पैसे दो। आज के बाद तू हंसेगा तो लोग तुझ पे हंसेंगे।
ए भाई, होटल के नुकसान के पैसे तो मुझे मिल गए, लेकिन इसके बदले में जोजो का बाप तेरा बहुत नुकसान करेगा।
यही तो मैं चाहता हूं।
चल चल, उससे मिलते हैं। सुनिए, बहुत दर्द हो रहा है। ये लो $50 इलाज के लिए। कम है? शीतल, आजकल महंगाई का जमाना है, कोई बात नहीं, ये आप पूरे 500 रख लो, किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाना।
हाँ?
ओए मैडम, मैंने आपको जोजो जैसे खतरनाक गुंडे से बचाया, आपके लिए अपनी जान हथेली पे रख के उसके उसके गुंडों से जंग लड़ी, इतना खून बहाया, इतने जख्म खाए, और आप शुक्रिया अदा करने की जगह मेरी इंसल्ट कर रही हैं।
कमाल है, काम लोफर के और बातें सोल्जर की।
बिल्कुल।
ए, जाके अपनी शक्ल आईने में देखो, बड़ा आया सोल्जर बनने। चल शीतल।
Oh no.
और हाँ, ये जो टमेटो सॉस है ना, इसे साफ करना मत भूलना।
बड़ी खट्टी है।
हेलो, कौन?
हेलो, वही जो तुम्हारे दिल की हर एक बात जान लेता है।
तुम? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे फोन करने की?
देखिए, बड़ी मुश्किल से दिल की सारी ताकत जमा करके उंगलियों को दी है ताकि तुम्हारा नंबर डायल कर सके। प्लीज बिना बात के फोन मत बंद करना।
ठीक है, जल्दी बताओ क्या बात है।
मैं हमेशा के लिए इंडिया जा रहा हूं, इसीलिए आखिरी बार मिलना चाहता हूं।
क्या तुम हमेशा के लिए इंडिया जा रहे हो?
हाँ।
यस! तो तुम मुझसे आखिरी बार मिलना चाहते हो ना?
हाँ।
ऑल राइट, ठीक है, आ जाओ।
आ गया।
आओ।
ये क्या बदतमीजी है?
वो क्या है कि वक्त बहुत कम है ना, इसलिए एक एक सेकंड बचा रहा हूं।
ठीक है, बोलो क्यों मिलना चाहते हो?
ये कार्ड देना था मेरी शादी का।
कार्ड? किस बेचारी लड़की की किस्मत फूट रही है?
इसकी।
तुम इस लड़की से शादी करोगे?
नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं करूंगा, जो कुछ करेगी यही करेगी।
लेकिन तुम शादी के लिए राजी कैसे हुए?
क्या करूं, मजबूरी है।
कैसी मजबूरी?
कहानी में बहुत ट्विस्ट है, तुम कहो तो कहीं बैठ के सुनाओ।
ठीक है।
प्रीति, बात यह है कि मेरे पिताजी और इसके पिताजी दोस्त थे, और मेरे पिताजी के पिताजी और इसके पिताजी के पिताजी भी दोस्त थे, और इसके पिताजी के पिताजी ने मेरे पिताजी के पिताजी से मरते समय यह वादा लिया था कि मेरे पिताजी और इसके पिताजी की दोस्ती 4 पीढ़ी तक चलाने के लिए मेरी शादी इससे करवा देंगे। अब तुम्हें बताओ मैं क्या कर सकता हूँ? पिताजी को टाल नहीं सकता, पिताजी पिताजी को टाल नहीं सकती, ये शादी टल नहीं सकती, ये तो अटल है, बिल्कुल अटल।
समझ गई, फैमिली प्रॉब्लम। अच्छा, मैं क्या कर सकती हूँ इसमें?
एक प्रेजेंट दे दो,
क्या प्रेजेंट चाहिए?
अपनी एक हसीन मुस्कुराती हुई शाम दे दो, जिसकी याद आने वाले जिंदगी के अंधेरे में उजाला फैला दे। बोलो, मिलोगी ना?
ओके।
आदमी नशे में कभी झूठ नहीं बोलता।
करेक्ट, बोल ही नहीं सकता।
तुम्हें याद है वो सिग्नल पर तुम्हारी गाड़ी मेरी गाड़ी से टकरा गई थी? वो टकराई थोड़ी थी, वो तो मैंने जानबूझकर ठोकी थी।
है? जानबूझ के ठोकी थी?
क्या करता, तुमसे दोस्ती जो करनी थी। दोस्ती के लिए मिलना जरूरी था और मिलने के लिए बहाना जरूरी था, इसलिए ठबाक
और मेरी टेल लाइट डाउन। लेकिन ये दोस्ती करने का तरीका गलत था।
करेक्ट।
और वो पैसे देने का तरीका तो बिल्कुल गलत था।
वो क्या है कि लव का एक्सपीरियंस नहीं था ना भाई।
तो ठीक है, अब एक बात मैं भी तुम्हें बताती हूँ।
बोलो।
होटल लिटिल इंडिया में मैंने ही तुमको चढ़ाकर जोजो से लड़वाया था।
हैं? बहुत बुरी बात है। हाँ,
वो क्या है कि एक्सपीरियंस नहीं था ना भाई।
फिर ठीक है, बैठो बैठो बैठो। हाँ, मैंने तुम्हें इतना परेशान किया, उसके लिए सॉरी बोला?
नहीं बोला। मैंने भी सॉरी बोला।
नहीं बोला।
चलो हम एक दूसरे को अब भी सॉरी बोलते हैं। सॉरी।
एक मिनट, तुम्हारी कंट्री में सॉरी ऐसे नहीं बोलते।
तो फिर कैसे बोलते हैं?
ऐसे।
ये सब क्या कर रहे हैं?
ये सब एक दूसरे को सॉरी बोल रहे हैं।
हैं?
अच्छा हुआ तुमने बता दिया, वरना मैं तो कुछ और ही समझ रही थी।
<laughs>
<laughs>
चलो हम भी एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं। हाँ, रेडी? 1 3।
2 ठहरो ठहरो ठहरो। जब दो लोग एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं तो उनकी नाक क्यों नहीं टकराती?
अरे यार, ये किस गलत टाइम पे ना कढ़ाई है।
तुम्हें नहीं मालूम? कोई बात नहीं, हम किसी और से पूछते हैं। अरे भाई साहब, भाई साहब एक बात बताइए, जब एक लड़का लड़की एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं तो उनकी नाक क्यों नहीं टकराती? अरे कुछ तो बोलो।
माफ कीजिए, मैं इस शहर में नया आया हूँ।
हाँ?
नाक नहीं टकराती।
धत तेरे की।
कोई बात नहीं, हम किसी समझदार आदमी से पूछते हैं।
कित्थे जाना जी?
जाना किथे भी नहीं सरदार जी, सिर्फ एक गल पूछनी है।
ओए क्या 10 पूछो 15 पूछो।
जब लड़का लड़की एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं तो उनकी नाक क्यों नहीं टकराती?
हैं? सॉरी।
क्या सोच रहे हो पाजी, ये कोई सरकारी राज थोड़ा ही है।
वो सरकार ते सरक गई है, वो मैं नहीं सोच रहा। मैं ये सोच रहा कि मेरे 20 साल हो गए शादी नू, आज तक मैंने अपनी बीवी नू सॉरी नहीं बोलिया। मैनू किसा पता लगेगा कि नक क्यों नहीं टकरांदी। और मेरी गल मनो, और तुसी दोनों जड़े आ ना आपस में सॉरी बोल के देख लो, फिर पता चल जाएगा नक क्यों नहीं टकरांदी। मैं भी अज घर जाके बीवी नू बोलांगा सॉरी और देखांगा नक कित्थे टकरांदी है। ये फिर गड्डी उत्थे ही जांदी है। Thank you.
क्या समझदारी की बात कही है इन्होंने। चलो हम भी एक दूसरे को सॉरी बोल के देखते हैं।
ओके ठहरो, तुम मुझसे सॉरी कैसे बोल सकते हो?
क्यों?
इसलिए कि सॉरी उसी को बोलते हैं जिससे शादी करते हैं।
मैं भी तो उसी को सॉरी बोल रहा हूं जिससे शादी करूंगा। यकीन नहीं आता तो कार्ड देख लो। I love you Preeti.
हाँ? अरे कहाँ गया?
जिसकी आंखों में तुम समा चुकी हो वो किसी और से शादी कैसे कर सकता है? फिर भी अगर तुम्हें मेरा प्यार मंजूर नहीं तो इसे फाड़ कर चली जाना। मैं हमेशा के लिए तुमसे दूर चला जाऊंगा। और अगर नहीं तो आंखें बंद करके दिल में कहना I love you. मैं फिर सामने आ जाऊंगा। लोफर।
<laughs> लोफर। सोल्जर।
और अगर नहीं तो आंखें बंद करके दिल में कहना I love you. मैं फिर सामने आ जाऊंगा।
I love you.
ला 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 ला।
हे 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 हे, ला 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 ला।
ओ यूं मिला के नजर करके जादूगरी दे के दर्द जिगर आगे पीछे डोल कर। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोल कर दिल तू चुरा ले गया। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोल कर दिल तू चुरा ले गया। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोल कर दिल तू चुरा ले गया।
ओ यूं मिला के नजर करके जादूगरी, दे के दर्द जिगर, आगे पीछे डोल कर। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोल कर दिल तेरा उड़ा ले गया।
ना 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 मेरी हाँ बन गई,
तू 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 मेरी जान बन गई,
आज क्यों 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 मुझे प्यार हो गया।
यूं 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 इकरार हो गया।
कसम से तू बड़ा झूठा,
हो सनम तूने मुझे लूटा।
ओ यूं मिला के नजर करके जादूगरी, दे के दर्द जिगर, आगे पीछे डोल कर। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोल कर दिल तू चुरा ले गया।
आ आ आ मेरे पास तो जरा,
जा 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 कोई प्यास ना जगा,
क्या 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 कोई दर्द उठा क्या,
हाँ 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 मेरा हाल है बुरा,
तुझे आए कोई जादू।
मेरा मुझ पे नहीं काबू।
हे यूं मिला के नजर करके जादूगरी, दे के दर्द जिगर, आगे पीछे डोल कर। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोल कर दिल तेरा उड़ा ले गया।
सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोलकर दिल तो चुरा ले गया।
सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोलकर दिल तेरा उड़ा ले गया।
प्रीति, क्या तुम भी वही सोच रही हो जो मैं सोच रहा हूं? तो फिर सोचना क्या, चलो अंदर जाके हम भी शादी कर लेते हैं।
इसके लिए तुम्हें मेरे पापा से बात करनी पड़ेगी।
ठीक है, तो उनसे भी बात कर लेते हैं। कहाँ है वो?
Hello
Hello my darling बेटा, how are you?
पापा, I am very happy. मुझे आपसे किसी को मिलवाना है।
उसी हैंडसम यंग मैन का ना जो इस वक्त तुम्हारे साथ है?
कमाल है पापा, आपको कैसे पता चला?
हमें तो ये भी मालूम है कि इस वक्त उसने कौन से रंग के कपड़े पहने हैं। एक अच्छे पापा की तरह हम तुम्हारी हर खबर रखते हैं, किससे मिल रही हो, कहाँ जा रही हो और कौन तुमसे मिल रहा है। अच्छा ये बताओ, तुम आ कब रही हो?
आज ही पापा। I love you.
I love you too बेटा।
आओ प्रताप आओ, कैसे हो?
एकदम फिट। और तुम बलदेव?
हमरा कहा है जी, हमारे भैया सलामत रहे, हम तो फिट ही फिट है।
<laughs> आइए आइए, कहो काहे मिलना चाहते थे?
एक बुरी खबर है।
अरे हम जानता हूं जी, आप यही कहना चाहते हो ना कि जसवंत मर चुका है।
नहीं, उससे भी ज्यादा बुरी खबर है। रिपोर्ट मिली है कि उससे खत्म करवाने वाला डीके है।
डीके? बिल्कुल गलत है जी। डीके साहब अपने 25 साल पुराने पार्टनर को कभी नहीं मार सकते।
डीके दौलत के लिए कुछ भी कर सकता है।
चलो मान भी लिया कि डीके साहब ने मरवाया, तब भी बहुत अच्छा किया। अगर वो जसवंत जिंदा पकड़ा जाता तो पुलिस उसे मार मार के सब उगलवा लेती और फिर हमें हथकड़ियां पहनाकर ले जाती इंडिया।
ये लो।
समझने की कोशिश करो वीरेन, कहीं ऐसा ना हो कि वो हम दोनों को भी खत्म करवा दे।
अरे हमें खत्म करा देगा तो अमेरिका और यूरोप से हथियार जमा करके उसे इंडिया में कौन सप्लाई करेगा? उसका बाप?
मेरी बात मानो वीरेन, डीके के इरादे शुरू से ही ठीक नहीं थे, इसलिए तो उसने हमें आज तक अपना पता नहीं बताया। वो जब चाहे हम तक पहुंच सकता है, लेकिन हम उस तक नहीं पहुंच सकते।
तो तुम क्या चाहते हो, हम क्या करें?
इससे पहले कि वो वार करे, हमें डीके को खत्म कर देना चाहिए।
<laughs> वैसे आइडिया बुरा नहीं है। हम चार पार्टनर थे, जसवंत मारा गया, बचे तीन। डीके को हम मारेंगे, बचे दो। फिर तुम हमारी जान ले लोगे, बचे तुम। अरे हमका भवानी गांव का भैया समझा है काजी? फूट डालकर पूरा ऑर्गेनाइजेशन हड़पना चाहते हो? इरादे डीके साहब के नहीं, हमका तुमरे अच्छे नहीं लग रहे हैं।
जबान संभाल वरना।
प्रताप बाबू अपना हाथ संभालिए, अगर उंगलियां ट्रिगर पर गईं तो उंगलियां ढूंढते रह जाओगे।
हम जसवंत नहीं हूं प्रताप सिंह। एक तो इतनी आसानी से मरूंगा नहीं, और अगर मर भी गया तो पुलिस डिपार्टमेंट की एक फाइल या अखबार की खबर नहीं बनूंगा। अगर तुम्हारे पास हमरे कामों की फाइल है तो हमरे पास भी तुम्हारे कामों की फाइल है। हमरे मरती हुई फाइल पुलिस में पहुंच जाएगी।
<laughs>
क्या बात है जी, हथियार देख के टून बदल दिए, रोने की जगह हंस रहे हैं।
भाई मान गए दोस्त, मान गए तुम्हें। हमने डीके को मारने की बात इसलिए कही क्योंकि हम ये जानना चाहते थे कि कहीं जसवंत को मारने में तुम्हारा हाथ तो नहीं। अगर उसे मारने में तुम्हारा हाथ होता तो तुम मेरी बात जरूर मान लेते। <laughs>
तो कहो, कहां नतीजे पर पहुंचे हो?
यही कि तुम नहीं बदले दोस्त, वही 20 साल पुराने दोस्तों के दोस्त हो। हम तीन पार्टनर्स को कोई अलग नहीं कर सकता
सिवाय मौत के।
हाँ, सिवाय मौत के।
विकी, वो आइलैंड देख रहे हो ना? वो पापा ने मेरे पिछले बर्थडे पर खरीदा था। और वो देखो, वो वाला आइलैंड, वो सबसे पहले बर्थडे पर लिया था।
अच्छा, इसका मतलब तुम्हारे पापा हर बर्थडे पर एक नया आइलैंड खरीद डालते हैं।
हाँ, और वो भी मेरे नाम पर।
ये बात किसी और से कभी मत कहना।
क्यों?
तुम्हारी उम्र मालूम हो जाएगी।
यू <laughs> विकी, वो देखो, वो रहे मेरे पापा। हाय।
Come my darling, come come come.
हाय पापा।
<laughs> विकी,
पापा ये है। वाह, बिना बताए आपको विकी का नाम भी मालूम पड़ गया।
जब ये मीलों दूर से मेरे कपड़ों का रंग जान सकते हैं तो नाम भी जान सकते हैं।
बेटी का रिश्ता जोड़ने के लिए सिर्फ नाम ही नहीं, काम भी देखा जाता है।
पापा ये जो भी काम करते हैं कमाल का करते हैं।
अच्छा, तो फिर इनका कमाल भी देख लेते हैं। बेटी तुम जरा अंदर जाओ, मुझे कुछ इनसे काम की बात करनी है।
ओके।
हाँ तो विकी, पहले ये बताओ, जसवंत को मारने का कॉन्ट्रैक्ट तुम्हें किसने दिया था?
तो आप मेरे काम के बारे में भी जानते हैं। खैर, अब मेरे उसूल के बारे में भी जान लीजिए। मैं कॉन्ट्रैक्ट लेते वक्त पैसा देखता हूं, पैसे देने वाले को नहीं।
तब तो तुमने उसे भी नहीं देखा होगा जिसने तुम्हें मेरी बेटी के साथ मोहब्बत का खेल खेलने का कॉन्ट्रैक्ट दिया।
प्रताप साहब, मैं कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ खून करने का लेता हूं, मोहब्बत के खेल खेलने का नहीं। प्रीति और मेरा प्यार कोई खेल नहीं।
चलो ये मान भी लिया जाए, फिर भी कोई बाप ऐसे आदमी के हाथ में अपनी बेटी का हाथ नहीं देगा जिसके हाथ खून से रंगे हों।
अगर मेरे हाथ खून से रंगे हैं तो आपके कौन से दूध के धुले हैं? मैं भी आपकी असलियत जानता हूं। हम दोनों की बिरादरी एक ही है।
बिरादरी एक जरूर है, लेकिन हैसियत नहीं। जिस बिजनेस में तुम किराए के एक टट्टू हो, उस बिजनेस का मैं शेर हूं। मेरी बेटी के साथ आए हो इसलिए यहां तक पहुंच सके हो, वरना मेरी हिफाजत करने वाले मेरे ये कुत्ते तुम्हारी हड्डियां भी मुझ तक नहीं पहुंचने देते।
पहली बार देख रहा हूं कि शेर की हिफाजत कुत्ते करते हैं। मेरी दो बातें सुनिए। आज के जमाने में शेर सिर्फ दो ही जगह हिफाजत से रह सकते हैं, एक सर्कस में और दूसरा चिड़ियाघर में। और दूसरी बात हैसियत की, तो मेरी हैसियत वो है कि मैं आपको उस जगह पर पहुंचा सकता हूं जिसका ख्वाब तो आप 20 साल से देख रहे हैं, लेकिन उस तक कभी पहुंच नहीं सकते।
मतलब?
हेलो।
देखा, मैंने अपने दो दांत के बदले में तेरा क्या क्या तोड़ा।
अबे ओ पमेरियन पिल्ले, फोन अपने बाप बुलडॉग को दे।
डैड हमको पमेरियन पिल्ला बोलता है।
क्या हुआ? और हमका
बुलडॉग।
हैं? बुलडॉग बोला? हम कहते फोन कहा रे, हमारा कुत्ता का फैमिली है। अरे तुम हमको मिला नहीं, वरना हम तुमको भी तोड़वा फोड़वा कर फेंकवा देते। तुम बिलीव नहीं करेगा, हम बहुत हरामी हूँ। जब तुम हमसे मिलेगा ना, तुम नर्वस आ जाएगा। हमारा कुत्तों का नहीं, टाइगर का फैमिली है। हम लोग भौंकते नहीं हैं, काटते हैं, लोगों को कच्चा खा जाते हैं। अबे डर गया क्या? बोलता का ही नहीं है। हेलो, अबे सुनाई देता है कि नहीं? अरे हम अपने आप से नहीं बात कर रहा हूँ भाई, तुमसे बात कर रहा हूँ। कमाल है, हम इतनी देर से बकबक कर रहा हूँ। अरे भाई हम पागल नहीं हूँ, कुछ तो बोलो।
टोटल 8,500 प्लस 100% टैक्स,
क्या बोला?
कुल मिलाकर 17,000, राउंड फिगर 20,000।
अबे तू किस फिगर को राउंड और स्क्वायर कर रहा है?
ये उस तोड़फोड़ की फिगर है जो तुम्हारा बेटा मेरे घर पर करके गया है।
तो तू हमसे रुपया लेगा?
रुपए नहीं, डॉलर। और सुनो, 3:55 पर मेरा बिल तुम्हारे पास पहुंचेगा। ठीक 4 बजे मैं कैश लेने आऊंगा और 4:05 पर चला जाऊंगा। लेन देन का वक्त सिर्फ 10 मिनट का होगा और उस 10 मिनट को तुम बहुत सीरियसली लेना, समझे?
क्या हुआ डैड?
अरे कुछ नहीं, बकवास कर रहा है वो। कहता है 3:55 पर बिल भेजेगा, 10 मिनट में पैसा लेकर चला जाएगा। जैसे हम यहाँ पैसा देने के लिए बैठे हैं, गधे हैं हम। अरे हाँ सुनो, ए भाई, वो हथियार खरीदने वाले आ गए होंगे, जरा उनको यहाँ ले आओ, कुछ काम वाम करें। जेंटलमैन, हमारे पास मशीन गन है, मौजर, AK-47, AK-56, AK-98, जो अभी तक फैक्ट्री से बाहर नहीं निकली है। आप बिलीव नहीं करेंगे, सबके 2-2 लाख पीसेस हैं। आपको जितनी गन चाहिए we will send you. Next, ये पाइप गन है। पाइप गन यानी कि नल्ली गन, ये नल्ली फोड़ देती है। हर पाइप गन के ऑर्डर पर एक दर्जन हमाम साबुन फ्री मिलेगा।
ओह, हमाम।
अब इन्हें जरा हमारा बम सेक्शन तो दिखाओ।
Wow, good idea to display bomb.
अच्छा तरीका है बम का प्रचार करने का।
Thank you.
Dad.
Yes.
3:55।
3:55। This is असली बम। This is real bomb. Run, run.
डैड, फोन की रिंग है डैड।
हेलो,
डरो मत, वो बॉम्ब नहीं, बिल है।
हाँ? अरे तू क्या समझता है हम डर गया हूं? अरे दिन रात हम ऐसे बम से खेलता हूं, इसी का बिजनेस करता हूं। कहां है तू?
John
John,
क्या हुआ डैड?
वो नीचे आ चुका है।
उसे बोल मैं लिफ्ट से ऊपर आ रहा हूं।
is coming by lift.
क्या?
Yes sir.
Stop firing! Stop firing! John!
Dad! Dad!
अरे <laughs> शाबाश जोजो, शाबाश, तूने तो कमाल कर दिया। हम तो तुझे नालायक समझते थे, मगर तू तो बहुत होशियार निकला। तेरी जितनी भी तारीफ करी जाए ना तो कम है। और तू हमका बुलडाग कहा था। डाग चाहे काटे या चाटे, दोनों ही खतरनाक होता है। हाँ? हाँ?
इसकी पिस्टल खाली है,
हाँ?
हिलना मत वरना गोली चलेगी कनपट्टी पे और खून कहीं और से निकलेगा। पैसे।
Sir, nobody is here.
हाँ? Pomeranian पिल्ले!
No no no, you please send money in half an hour time. Baldev, बहुत बड़ा सौदा हो रहा है, वो जॉर्ज को बुलाओ।
जॉर्ज अस्पताल में है भैया।
अरे भाई तो रहीम को बुलाओ या कालिया को बुलाओ।
वो दोनों भी अस्पताल में है भैया।
अरे भाई वो गुरेला भी अस्पताल में है काजी?
अनफॉर्चुनेटली भैया वो भी अस्पताल में है।
ये सब अस्पताल में क्या कर रहे हैं? किसी की लाश लाने गए हैं? ये सबको एड हो गया?
You know टाओ, ये सब वो एक इंडियन छोकरे की वजह से हुआ। पहले तो उसने हमारा दांत जलाया, फिर उसने हमारे आदमी की पिटाई की, और तो और हमको पमरियन कुत्ता कहा और इनको बुलडॉग। और इसके बाद तो उसने कमाल ही कर दिया।
क्या किया उसने?
उसने तो डैड की पिटाई की और जितना हमने नुकसान किया उतना ही इनसे पैसा ले गया।
साला बेशरम, अपने पिटने की कहानी ऐसे सुना रहा है जैसे परमवीर चक्र लेकर लौटा है।
ताऊ, वो मामूली छोकरा नहीं है।
अरे मामूली नहीं तो का किंग कांग है। हमारी बेइज्जती की कहानी फैल गई तो लौटकर पटना भी न जा सकेंगे। जाओ हमारे निशानची को लेकर जाओ, क्या कहते हैं उसे, शार्प शूटर, और कह देते हैं बिना सूट किए लौटे तो हम सबको सूट कर डालूंगा। जाओ।
हरामखोर की मां आ रही है, तब तो हवाई अड्डा पर उसको रिसीव करने जरूर जाएगा।
इसे तो मैं मारूंगा। Give me the gun.
Okay.
Hurry up.
जोजो मार, मार जोजो। पीछे चला गया साला। अब मार।
Shit!
ये कमबख्त कहां से आ गया?
माँ आ गई।
अब मार जोजो, मार जोजो। शांति भाभी, रुक जा जोजो।
क्या हुआ डैड?
अरे ये तो हमारी शांति भाभी है। इसका मतलब ये हमरे बड़े भैया का बेटा है, तेरे ताऊ का बेटा। अपना खून है ये, अपना खून। अरे ये खुशखबरी बड़े भैया सुनेंगे ना तो पटना की सारी जायदाद हमरे नाम कर देंगे। <laughs>
ताऊ सुनेंगे तो खुश हो जाएंगे।
शांति यहां ऑस्ट्रेलिया में?
हाँ भैया, हम सच कह रहा हूँ। जो लड़का को मारने हम एयरपोर्ट गए थे ना, वही तुम्हारा बेटा है विक्की।
हमारा बेटा, हमारी शांति, हमको तो विश्वास नहीं आ रहा बलदेव। का तू सच कह रहा रे?
अरे हाँ भैया, जो जो तुम्हें बता, तुमने क्या देखा है?
ताऊ, डैड सच कह रहे हैं, हमने अपनी आंखों से देखा है एयरपोर्ट पर विक्की भैया को शांति चाची के पैर छूते हुए।
हमारा बेटा शांति।
आप गलत पते पर आए हैं। यहाँ आपकी बीवी नहीं, विकी की माँ रहती है।
अरे जरा ये तो सोचो कि इतने साल बाद परदेश में किस्मत ने हम सबको काहे मिलाया है, इसीलिए न कि हम सब साथ रहूं और बाप के रहते हुए भी एक अनाथ बने बेटे को उसका बाप मिल जाए।
अनाथ तो वो होते हैं जिनके सर से माँ और बाप दोनों का साया उठ जाता है, और विकी की माँ तो अभी भी जिंदा है।
अब जिद मत करो शांति, आज हमारे पास इतना दौलत है कि हम दुनिया में जो चाहे खरीद सकता हूं।
तो जाइए, इस दौलत से एक बीवी और बेटा भी खरीद लीजिए। इस घर में वो लोग नहीं रहते जो दौलत के लिए बिकते हैं।
अरे भाभी मान भी जाओ, भैया की तरफ से हम हाथ जोड़कर आपसे माफी मांगता हूं।
जो इंसान अपनी धरती मैया की मान मर्यादा को बेच डाले, जो हजारों बेगुनाहों की मौत के जिम्मेदार हो, वो माफी के नहीं सजा के हकदार होते हैं। आप सब जा सकते हैं।
शांति, शांति, हमारी बात तो सुनो शांति।
<laughs> भैया यही है आपका बेटा भिक्की।
बेटा, बेटा तुम हमका नहीं जानता।
मैं जानता हूं, मैंने सब सुन लिया है।
बेटा, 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 हमसे नाराज मत होना। हम 20 साल से तुम्हारे लिए तड़प रहा हूं।
मैं भी अपने बाप के लिए 20 साल से तड़प रहा हूं।
देखा भैया, अपना खून आखिर अपना होता है।
Yes Tao, blood is after all blood.
बस अब किसी तरह शांति भी मान जाए तो।
मां की जिम्मेदारी आप मुझ पे छोड़ दीजिए, मैं उन्हें मना लूंगा।
अरे बलदेव, बलदेव फौरन एक शानदार पार्टी का इंतजाम कर। हम दुनिया को बताऊंगा कि बीरेंद्र बे औलाद नहीं है, उसके कंधे से कंधा मिलाने वाला उसका बेटा आ गया है। Welcome, welcome. This is my son Vicky, Mister Marshall.
Hello,
Please sit down, enjoy yourself. Ah Singhania Sahib, Singhania Sahib, आओ आओ।
यस मैं।
तुम्हारा कोई भाई है?
हाँ।
जुड़वा भाई?
हाँ।
कुंभ के मेले में खो गया था?
हाँ।
अरे तो फिर यहां क्या कर रहे हो? बेचारा इंडिया से तुम्हें ढूंढने आया है।
कहाँ है?
कभी ट्राम कंडक्टर बन जाता है, कभी वेटर बन जाता है, कभी
कभी बैंड मास्टर बनता है। अरे यार तुमको बार बार मैं ही मिलता हूँ क्या? अरे मैं ही मोहन हूँ। <laughs> मैंने सोचा मेरा भाई स्मगलर बन गया होगा, यहाँ तो पार्टियां वार्टियां होती रहती है, कहीं ना कहीं मुझे नाचते गाते मिल जाएगा। हे भगवान, तूने कुंभ का मेला क्यों बनाया?
Hey, play man, play.
<laughs> या।
Enjoy yourself. अरे आओ प्रताप, आओ आओ, welcome welcome.
Hello Viren. अरे बलदेव कैसे हो?
हम बिल्कुल ठीक हैं।
ये मेरी बेटी है प्रीति।
Hello uncle.
Hello. अरे इतनी बड़ी हो गई हो, कहाँ रहती हो?
हेलो।
हमने कभी देखा ही नहीं तुम्हें।
वो यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ ना, इसलिए अलग रहती हूँ।
भाई बहुत बहुत मुबारक हो, 20 साल बाद तुम्हें तुम्हारी बीवी और बेटा मिल गया है। कहाँ है वो?
शांति तो इस पार्टी में नहीं आ सकी।
हाँ।
हमारे बेटे से मिलवाता हूँ। अरे विकी बेटा, जरा यहाँ आओ।
Excuse me.
ये तुम्हारा बेटा है?
हाँ, झटका खा गए ना हमरा बेटा देखकर।
कैसे ना खाते, कल तक प्रताप बाबू हर बात में हमरे बराबर थे, मगर हमारे बचवा के आ जाने के बाद हमारी ताकत दुगनी नहीं चौगनी हो गई है, चौगनी।
नहीं चाचू, झटका तो दुश्मनों को लगता है, दोस्तों को नहीं। और प्रताप साहब तो हमारे दोस्त हैं, दुश्मन नहीं।
Thank you, congratulation.
Hindustan में बड़े बुजुर्ग मुबारकबाद नहीं, आशीर्वाद देते हैं।
अरे तुम दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हो का?
जानते हो? अरे वीरेन, अब झटका खाने की तेरी बारी है। अरे तेरा बेटा तो ये बाद में निकला, पहले मेरा होने वाला दामाद बन चुका है।
मतलब?
मतलब ये कि तेरा बेटा और मेरी बेटी एक दूसरे से प्यार करते हैं।
का?
हाँ ताऊ जी, इन्हीं के लिए तो विक्की भैया ने हमारे दांत जलाए थे।
इसका मतलब हमरा बेटा अकेला नहीं आया है, बहू साथ लाया है। अरे बलदेव, देख क्या रहे हो, फौरन शैंपेन खुलवाओ, आज तो डबल खुशी का मौका है।
ला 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 ला।
हे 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 आहा। महफिल में बार बार उन पे नजर गई, हे महफिल में बार बार उन पे नजर गई, हमने बचाई लाख फिर भी उधर गई। मैं क्या करूं, दिल क्या करे, मैं क्या करूं।
महफिल में बार बार उन पे नजर गई, हाँ महफिल में बार बार उन पे नजर गई, हमने बचाई लाख फिर भी उधर गई। मैं क्या करूं, दिल क्या करे, मैं क्या करूं।
हे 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 आहा। ये मौसम आया है दिलबर कितने साल में, मेरा दिल खोया है तेरे ही ख्याल में।
ना तो मेरा दोष है ना तेरा कसूर है, मुझ पे जो छाया है तेरा ही सुरूर है।
आहा ला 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 ला। आई तो सामने धड़कन ठहर गई, हे आई तो सामने धड़कन ठहर गई, हमने बचाई लाख फिर भी उधर गई।
मैं क्या करूं दिल क्या करे, मैं क्या करूं। सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोलकर दिल तू चुरा ले गया।
सोल्जर सोल्जर मीठी बातें बोलकर दिल तेरा उड़ा ले गया।
तन्हाई कहती है कुछ भी ना कहना है, बाहों में सोना है पलकों में रहना है।
सांसों को बांधा है सांसों की डोर से, तोड़े ना टूटेगी दुनिया के जोर से।
ला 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 ला।
दामन में टूट के मैं तो बिखर गई, हाँ दामन में टूट के मैं तो बिखर गई। हमने बचाई लाख फिर भी उधर गई। मैं क्या करूं, दिल क्या करे, मैं क्या करूं।
महफिल में बार बार उन पे नजर गई,
हे महफिल में बार बार उन पे नजर गई।
हमने बचाई ला फिर भी उधर गई।
मैं क्या करूं,
दिल क्या करे,
मैं क्या करूं।
डैड, हम कहाँ जा रहे हैं?
बेटा तुम हमरे वारिस हो, इसलिए तुम्हारा ये जानना बहुत जरूरी है कि हमने अपनी जिंदगी में क्या कमाया है और कहां छुपाया हूं। आओ, ये रास्ता हमरे उस सीक्रेट जगह की तरफ जाता है जहां का पता किसी और को तो का, हमरे भाई बलदेव को भी नहीं है। बेटा हम तुमको यहां इसलिए लाया हूं ताकि हम तुम्हें अपना बिजनेस का राज बता सकूं। आखिर तुम्ही को तो हमारा बिजनेस संभालना है। आओ आओ बेटे आओ। आज हम बहुत खुश हूं, बहुत खुश। तुमने एक दिन में हमारी सालों की तमन्ना पूरी कर दी बेटे।
हर बाप की तमन्ना होती है कि वो अपने बेटे की शादी करे।
अरे इसलिए नहीं जी, बल्कि इसलिए कि तुमने उस कमीने प्रताप की बेटी से प्यार करके उस हराम जादे को हमरे कदमों में ला दिया।
ये आप क्या कह रहे हैं? प्रताप साहब तो आपके दोस्त हैं।
अरे काहे का दोस्त, वो तो ऐसा दोस्त है जो मौका मिले तो दोस्त का भी गोश्त खा जाए। लेकिन हम भी कम नहीं हूं। वो जादूगर की कहानी सुनी होगी जिसकी जान एक तोता में थी, वैसे ही प्रताप की जान हमरे मुट्ठी में है।
मैं समझा नहीं।
अरे वही समझाने तो हम तुम्हें यहां लाया हूं, ठहरो। ये है वो तोता जिसमें प्रताप के सारे काले करतूतों का सबूत दिन और तारीख के साथ लिखा हूं। ये देखो, ये है हमरा तीसरा पार्टनर जसवंत, ये अब इस दुनिया में नहीं रहा। और ये रहा हमरा चौथा पार्टनर डीके, ये अब इंडिया में रहता है।
आपने सही कहा, प्रताप सिंह की जान वाकई आपकी मुट्ठी में है।
लेकिन बेटा परेशानी ये है कि सुसरी हमरी जान भी उसकी मुट्ठी में है। हमरी भी ऐसी ही एक फाइल प्रताप के पास है, इसीलिए तो उसे समधी बनाने के लिए तैयार हुआ हूं, ताकि दामाद बनकर तुम उसके पास से हमरी वो फाइल निकाल कर ले आओ। फिर देखना हम कैसे समधी बनकर उस कुत्ते का समाधि बनाता हूं, और फिर अपना सारा बोझ तुम्हारे कांधे पर डालकर चैन की नींद सोऊंगा।
वो बेटा ही क्या जो अपने बाप को चैन की नींद ना सुला सके।
ठीक है, ये
Find out who owns this ship.
गुड मॉर्निंग चाचू।
गुड मॉर्निंग बचवा।
Good morning Jojo.
Good morning big brother.
चाचू, कल से डैड नजर नहीं आए।
अब हम क्या बताएं बचवा, तुम बिलीव नहीं करोगे, सुबह से कितना फोन आ चुका है, कितना इंक्वायरी हुआ है, मगर किसी को कुछ पता होता भी तो बताएंगे ना कि तुम्हारे पिताजी कहाँ हैं। हेलो विक्की, कहाँ बोल रहे हैं जी? हाँ हाँ इधर ही है। जाएगा कहाँ? विक्की इधर आओ, अब तुम बचकर कहीं नहीं जा सकते, तुम्हारा राज खुल गया है लड़के।
राज? कौन सा राज?
खुदा ही सुन लो।
हेलो।
हेलो,
तुम हो?
<laughs> नर्वस आ गए थे ना? <laughs>
क्या आपको याद है आज एक लड़की का बर्थडे है?
नहीं तो किस लड़की का?
है एक भोली भाली सी लड़की जो एक बुद्धू भुलक्कड़ लड़के के प्यार में फंस गई है।
अब वो भुलक्कड़ है तो भूल ही जाएगा ना। ये बात तो लड़की को प्यार करने से पहले ही सोच लेनी थी।
उस बेचारी को लव का एक्सपीरियंस नहीं था ना, इसलिए गलती हो गई। अब बताओ वो क्या करे?
लड़की को चाहिए भरोसा रखे। मैं उस बुद्धू लड़के को पकड़ कर लाता हूं।
लेकिन वो बुद्धू लड़का उस लड़की को पहचानेगा कैसे?
अरे पहचानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उस लड़के में बात ही कुछ ऐसी है कि लड़की उसे देखते ही खुद दौड़कर उसके पास चली आएगी।
ऐसा भी तो हो सकता है कि लड़का देखता ही रह जाए और लड़की किसी और के साथ चली जाए।
ठीक है, तो फिर देखते हैं।
<laughs> हाय। <laughs> लगता है किसी का दिल जल रहा है।
मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की, इधर से गुजरी है। मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की, इधर से गुजरी है। गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, बहकी बहकी चालों वाली, मस्ती 16 सालों वाली, दीवाना करके गई। ओ रब्बा हो, ओ रब्बा हो, ओ रब्बा हो, ओ रब्बा हो।
लगता है कहीं आग लगी है, फायर ब्रिगेड बुलाऊं?
मेरे दिल जिगर से गुजरा है, एक लड़का इधर से गुजरा है। सीधा साधा भोला वाला मुझे तड़पाने वाला, सीधा साधा भोला भाला मुझे तड़पाने वाला, रातों को जगाने वाला, ख्वाबों को सजाने वाला, दीवानी करके गया। हो रब्बा हो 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 रब्बा हो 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 रब्बा हो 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 रब्बा हो हो हो।
हाय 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 तेरी आंखें बिन काजल कजरारी।
हाय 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 तेरी बातें लगती है मुझको प्यारी,
हे मेरा चैन लूटा है तेरी इन अदाओं ने।
तेरे ख्वाब रहते हैं मेरी निगाहों में,
अभी अभी आई हो रुको जरा जाओ ना।
कोई देख लेगा यूं मुझे तुम सताओ ना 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 ना।
बच के नजर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है। गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, बैंकी बैंकी चालों वाली, मस्ती 16 सालों वाली, दीवाना करके गई। ओ रब्बा हो ओ रब्बा हो ओ रब्बा हो ओ रब्बा हो।
कल कल मिलने वाला वादा देखो तुम भूल न जाना।
मैं जो भूल भी जाऊं तुम मुझे याद दिलाना।
हो घड़ी दो घड़ी की भी दूरियां सताती है,
हो तुझे रात दिन मेरी धड़कनें बुलाती हैं,
बड़ी प्यास जागी है, बड़ी बेकरारी है,
बस तेरी तमन्ना है तेरी खुमारी है। हाँ
देखो किधर से गुजरा है, एक लड़का इधर से गुजरा है।
सीधा साधा भोला भाला मुझे तड़पाने वाला, सीधा साधा भोला भाला मुझे तड़पाने वाला, रातों को जगाने वाला, ख्वाबों को सजाने वाला, दीवानी करके गया। हो रब्बा हो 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 रब्बा हो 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 रब्बा हो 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 रब्बा हो हो हो।
मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की, इधर से गुजरी है। गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, गोरे गोरे गालों वाली, काले काले बालों वाली, बहकी बहकी चालों वाली, मस्ती 16 सालों वाली, दीवाना करके गई। और रब्बा हो हो हो, ओ रब्बा हो, ओ रब्बा हो, ओ रब्बा हो।
हाय हाय भगवान, ये क्या कर दिया तूने? हमारे भैया को उठा लिया, हमें अनाथ बना दिया तूने, मुझे
Excuse me. What's he saying?
He's crying for Tau.
अनाथ बना दिया।
चाचू, चाचू, आप रो क्यों रहे हो? ये पुलिस क्यों आई है यहाँ?
तुम बिलीव नहीं करोगे बचवा, तुम्हारे पिताजी को किसी ने टपका दिया।
क्या?
अरे टपकाने के बाद लाश मछलियों को खिला दी, कुत्तों को खिलाया होता तो ताऊ जी की हड्डियां तो मिल जाती अंतिम संस्कार के लिए।
अब उनका अंतिम संस्कार कैसे करेंगे?
Excuse me. This cigarette lighter was found at the murder site. Do any of you recognize it?
ये कहाँ कह रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
डैड ये पूछ रहा है कि लाइटर किसका है।
हमका नहीं मालूम ये किसका है, हमारा भैया तो।
चाचू, this belongs to my father.
तुमने कैसे कह दिया कि ये लाइटर भैया का है? उन्होंने 20 साल से सिगरेट को हाथ तक नहीं लगाया था।
जानता हूं डैड सिगरेट नहीं पीते थे। ये लाइटर उसका है जिसने उन्हें मारा है। मैंने झूठ इसलिए बोला क्योंकि पुलिस उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती।
अरे कौन है वो? हमका पता उसका नाम। उसने भैया को मछली को खिलाया था ना, हम उस ससुर को कीड़े मकोड़ों को नहीं खिलाया तो हमारा नाम बलदेव नहीं। हमका पता कौन है वो।
याद कीजिए, आपने ये लाइटर कहां देखा था?
ये लाइटर तो प्रताप का है। हरामजादे ने रिश्तेदारी के लिए हाथ बढ़ाकर इतना बड़ा धोखा दिया।
मैं उस बास्टर्ड प्रताप के सीने में सारी गोलियां उतार दूंगा।
नहीं, जोश में काम करने वाले या तो मिट्टी के नीचे होते हैं या लकड़ियों के ऊपर। इसलिए जोश से नहीं, होश से काम करना होगा। चाचू, अपने सारे आदमियों को इकट्ठा कीजिए। हम एक साथ प्रताप पर अटैक करेंगे।
Check post? अब क्या करें बचुआ?
सारे हथियार छुपा दो।
जो फोन करो।
Hide all the weapons.
Yes sir, hide your weapons.
ये सारा कैबिन खाली क्यों है?
मैं देखता हूं।
Well done boys, well done. शाबाश विकी।
प्रताप साहब, मैंने वीरेंद्र और उसके सारे साथियों को मारने का अपना वादा पूरा कर दिया।
पूरा नहीं, आधा। मेरी वो फाइल कहाँ है जो वीरेंद्र के पास थी?
वो भी आपको मिल जाएगी। पहले आप प्रीति का हाथ मेरे हाथ में देने का अपना वादा पूरा कीजिए। बोलिए कब?
<laughs> दूल्हा दुल्हन जब चाहें।
हम तो दिल चाहे तुम्हारा, वादा है वादा हमारा, समझो नजर का इशारा, तुम हमें दिल तो दो फिर देखो होता है क्या।
सोना सोना ये ना होना, दिल तेरा हमें ना मांगता। सोना सोना ये ना होना, दिल तेरा हमें ना मांगता।
हम तो दिल चाहे तुम्हारा, वादा है वादा हमारा।
यूं ना शरारत करो,
चाहत से तुम ना डरो,
जाओ जी रहने भी दो।
ए कुछ हमको कहने भी दो,
छोड़ दो छेड़ना ऐसे सताओ ना तुम।
यूं हमें इश्क में पागल बनाओ ना तुम।
लो जी हम चले चले ऐसे ना पड़ो गले।
जाने जा सुनो सुनो दे दो मोहब्बत जरा।
हाय सोना सोना ये ना होना, दिल तेरा हमें ना मांगता। सोना सोना ये ना होना, दिल तेरा हमें ना मांगता।
हे हम तो दिल चाहे तुम्हारा, वादा है वादा हमारा।
दीवानापन छोड़ दो,
ये रिश्ता तुम जोड़ दो,
जाने दो जाना है घर।
यूं ना चुराओ नजर।
हो तुम हमें चाहते कैसे भरोसा करें,
प्यार में हम कभी ऐसे ना धोखा करे।
पीछे क्यों पड़े हो तुम, जिद पे क्यों अड़े हो तुम।
गुस्सा है बुरा सनम, लो आशिकी का मजा।
हाय सोना सोना ये न होना, दिल तेरा हमें ना मांगता। सोना सोना ये न होना, दिल तेरा हमें ना मांगता।
राइट, वही फाइल है। यकीन नहीं आता कोई किसी से इतना भी प्यार कर सकता है जितना तुम प्रीति से करते हो। सिर्फ मेरे कहने पर उससे शादी करने के लिए तुमने अपने बाप को मार दिया।
वो मेरा बाप नहीं था।
क्या?
वीरेंद्र जैसा कमीना मेरा बाप हो ही नहीं सकता। उसे मैंने अपना बाप इसलिए बनाया था ताकि मैं उस तक पहुंच सकूं।
अगर वीरेंद्र तुम्हारा बाप नहीं था तो उसने तुम्हें अपना बेटा माना कैसे?
अपनी बीवी की वजह से। परसों पहले उसका बेटा खो गया था। मैं उसका खोया हुआ बेटा बनकर उसके सामने पहुंच गया और अपने बेटे की याद में आधी पागल हुई मां को यकीन दिलाना कोई मुश्किल काम नहीं था।
वाह, क्या चाल चली है तुमने। एक तीर से कितने शिकार कर लिए। वीरेंद्र की दौलत, मेरी बेटी और मेरा भरोसा, तीनों हासिल कर लिए। मैं तुम्हें जितना चालाक समझता था, तुम तो उससे भी ज्यादा चालाक निकले हैं। आज बाप बनाकर तुमने वीरेंद्र को मारा, कल मेरी दौलत हासिल करने के लिए ससुर बनाकर तुम मुझे भी मार दोगे। <laughs> लेकिन my dear son in law, मैं वीरेंद्र की तरह बेवकूफ नहीं हूं। फाइल मेरे पास आ चुकी है, इसलिए
Good bye. <laughs> My dear father in law, आप तो वीरेंद्र से भी ज्यादा बेवकूफ निकले। ट्रिगर दबाने से पहले यह तो देख लिया होता कि इसमें गोलियां हैं भी या नहीं। अरे जो वीरेंद्र की तिजोरी से आपकी फाइल निकाल सकता है, उसके लिए आपकी पिस्तौल से गोली निकालना कौन सी बड़ी बात है।
<laughs> अरे बेटा, <laughs> अरे मैं तो मजाक कर रहा था यार।
मजाक का रिश्ता जीजा साले का होता है, ससुर दामाद का नहीं। इसलिए अब एक सीरियस बात सुनिए। वीरेंद्र को मैंने आपकी बेटी के लिए नहीं बल्कि डीके के लिए मारा था।
डीके के लिए?
हाँ, उसने मुझे 3 आदमी को मारने का कॉन्ट्रैक्ट दिया था। एक जसवंत, दूसरा वीरेंद्र और तीसरे आप। दुआएं दो अपनी बेटी को जिसकी वजह से आप अब तक जिंदा हैं। मैंने आप तक पहुंचने के लिए उसे सीढ़ी जरूर बनाया था, लेकिन मैं उसे सचमुच इतना प्यार करने लगा हूं कि उसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता।
विकी, कल तक तुमने प्रीति के दिल को जीता था, आज मेरे दिल को भी जीत लिया है।
दिल की बात छोड़िए और दिमाग की बात सुनिए। डीके आपको मार के 100% का मालिक बनना चाहता है। मैं डीके को मार के आपको 100% का मालिक बना सकता हूं।
लेकिन डीके का पता?
मैं जानता हूं। आप हिंदुस्तान चलने की तैयारी कीजिए।
उस कमीने डीके को मारने के लिए मैं हिंदुस्तान तो क्या, कहीं भी चलने के लिए तैयार हूं।
अब से कुछ देर पहले मैं अपने आप को दुनिया की सबसे खुशनसीब लड़की समझती थी, लेकिन आज अपने बाप और विकी की बातें सुनने के बाद मेरा इन सारे रिश्ते नातों पर से विश्वास ही उठ गया है। अगर आप सुनेंगी तो आप तो जीते जी मर जाएंगी। जिसे आप अपना बेटा समझती हैं वो आपका बेटा नहीं है। वो आपका बेटा इसलिए बना ताकि वो आपके पति को मार सके। माँ जी, उसी ने आपके पति का खून किया है, आपको विधवा बनाया है। वो एक धोखेबाज है, कातिल है।
मैं जानती हूँ विकी मेरा बेटा नहीं है। उसने मुझे कोई धोखा नहीं दिया, बल्कि खुद मैंने धरती माँ के सीने से एक पापी का बोझ हटाने में उसकी माँ बनकर उसका साथ दिया। और उसने मेरे पति का खून नहीं किया, एक देशद्रोही को उसके गुनाहों की सजा दी है। बेटी, जो देश के लिए जान देते हैं वो शहीद कहलाते हैं, जो देश के लिए जान लेते हैं वो कातिल नहीं, सोल्जर कहलाते हैं। और इस सोल्जर की कहानी इस विदेशी धरती से नहीं, बरसों पहले हिंदुस्तान की रेतीली सरहदों से शुरू हुई थी, जहां मेरे पति और तुम्हारे पिता अपने तीसरे साथी जसवंत के साथ मिलिट्री में सर्विस किया करते थे और वहां के हथियारों को चुराकर अपने डी के नाम के साथी को बेचा करते थे।
एक बार विकी के पिता मेजर विजय मल्होत्रा ने इन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया। अपने जुर्म को छुपाने के लिए इन गद्दारों ने उनको मार डाला। हथियारों की चोरी का इल्जाम भी उन्हीं पर लगा दिया।
हम हथियारों का ट्रक लेकर सरहद के लिए जा रहे थे कि अचानक ट्रक खराब हो गया। मेजर विजय मल्होत्रा ने हम तीनों को मदद लाने के लिए कैंप भेजा। रास्ते में हमने देखा एक सिविलियन ट्रक चला आ रहा था।
हमरा माथा ठनका और वापस आकर हम का देखते हैं कि गार्ड सारे मरे पड़े हैं और विजय मल्होत्रा और उनके साथी हथियारों को निकालकर अपने ट्रक में डाल रहे हैं। हमने उनको ललकारा, जवाब में उन्होंने गोली चलाई हम पर।
मजबूरी में हमें भी गोलियां चलानी पड़ी।
कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के तहत सूबेदार प्रताप सिंह, नायब सूबेदार वीरेंद्र सिन्हा, सिपाही जसवंत दलाल के आंखों देखे बयान के मुताबिक लेट मेजर विजय मल्होत्रा पर देश की रक्षा के लिए मंगाए हथियार लूटने और हथियारों की रक्षा करने वाले गार्ड्स को कत्ल करने का जुर्म पाया गया। इसलिए आर्मी सजा के तौर पर इनकी तमाम सर्विस टर्मिनेट करती है और सर्विस के दौरान दिए गए तमाम मेडल, टाइटल्स और तमगे लेकर देश का गद्दार करार दिया जाता है।
नहीं, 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 गद्दार नहीं है ये, गद्दार नहीं, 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 मत छीनो मेडल्स, मत छीनो, हट जाओ, मत छीनो, हट जाओ, मत छीनो, नहीं।
Remove the decorations.
सर, सर, आप तो जानते हैं सर, ये देश को कितना प्यार करते थे, फिर आपके सामने ये मेडल्स क्यों छीन रहे हैं लोग? ये गद्दार नहीं है सर, ये तो शहीद है सर, ये तो शहीद है सर, ये तो देश के लिए शहीद हो गए हैं सर।
हम लाश को नहीं जलाने देंगे, लाश को नहीं जलाने देंगे। हम अपने गांव की पवित्र जमीन पर किसी गद्दार की चिता नहीं जलने देंगे।
खबरदार, इस चिता को हाथ मत लगाना।
फेंक दो इस लाश को, फेंक दो इस लाश को, उठाओ।
उस शहीद को तो धरती माँ ने अपनी गोद में ले लिया, लेकिन उसके बाद भी इन गद्दारों के बुरे इरादे ख़त्म नहीं हुए। उन्होंने विकी की माँ के माथे पर बदनामी का दाग लगाकर माँ बेटी को बस्ती के बाहर निकलवा दिया। बहन, मैं आपको और राजू को ले जाने आई हूँ। हम कहीं दूर जाकर रह लेंगे।
नहीं, अगर मैं यहां से चली गई तो उनकी आत्मा ये कहेगी कि औरों की तरह मैं भी उन्हें गद्दार मानकर छोड़कर चली गई। हो सके तो राजू को यहां से ले जाओ।
लेकिन बहन, ये आपके बगैर कैसे रहेगा?
मेरे बगैर रहने में इसकी भलाई है। ये माँ को भूलकर जी सकता है, लेकिन यहाँ के लोग इसे बाप की याद दिला दिला कर मार डालेंगे। इसे ले जाओ, ले जाओ, इसे यहाँ से ले जाओ।
माँ, तुम मुझसे अलग होकर रह लोगी?
नहीं बेटे, नहीं, तू मुझसे अलग कहाँ हो रहा है? तू तो हर पल हर सांस में मेरे साथ है। हाँ
ठीक है माँ, तुम कहती हो तो मैं चला जाता हूँ।
हाँ राजू।
और उस दिन से लेकर आज तक न कभी उस माँ ने अपने इस बेटे को देखा, न कभी इस बेटे ने अपनी उस माँ को। रेगिस्तान की तपती रेत में 20 साल से वो देवी आज भी लोगों की नफरत और अपमानों को सहती हुई उसी मंदिर में बैठी है। क्या बात है बेटे, कहीं ऐसा तो नहीं कि तू अपने आप को मुझे विधवा बनाने के लिए गुनहगार समझ रहा है? मैंने तो अपने आप को उसी दिन विधवा मान लिया था बेटे, जिस दिन मेरे पति के बेचे हुए बारूद से स्कूल में पढ़ते मासूम बच्चों के साथ मेरा अपना बेटा भी मारा गया था। अरे जो इंसान हजारों सुहागनों के सिंदूर को मिटाने का और मासूम बच्चों की मौत का जिम्मेदार हो, उसके नाम का सिंदूर मैं तो क्या, कोई भी हिंदुस्तानी औरत अपनी मांग में कभी नहीं सजाएगी, कभी नहीं सजाएगी। मुझे तो तुझ पर फख्र है बेटे कि जो सर मेरे पति की वजह से दुनिया के सामने झुक गया था, वो आज तेरी वजह से फिर उठ गया।
कहते हैं कि इंसान को भगवान की दी सौगात में सबसे कीमती सौगात मां होती है। मैं कितना किस्मत वाला हूं कि मुझे दो दो माएँ मिली हैं।
I am sorry Vicky.
Preeti, तुमने जो किया अनजाने में किया, लेकिन अब जो मैं करने जा रहा हूं उसे जानकर तुम मुझसे प्यार नहीं नफरत करोगी। मेरे दुश्मनों में सबसे ऊपर तुम्हारे पिता का नाम है।
अगर एक पत्नी इंसानियत के लिए अपने पति के खिलाफ तुम्हारा साथ दे सकती है, तो एक बेटी भी इंसानियत के लिए अपने पिता के खिलाफ जा सकती है।
हेलो।
मैं राज बोल रहा हूं।
राज, तुमने फोन क्यों किया? जो कुछ भी कहना है फैक्स करो।
अब इसकी कोई जरूरत नहीं। कल मैं प्रताप को लेकर बाड़मेर आ रहा हूं। मेरा यहां का काम पूरा हो चुका है। अब वहां आकर मुझे सिर्फ एक काम करना है, डीके को बेनकाब करना।
जसवंत,
कहिए एसीपी साहब,
मेरे आदमी ने नकली गोली से बेहोश करके तुम्हें मारने का जो ड्रामा किया, उससे मेरा प्लान कामयाब हो गया।
तो मुझे यहां कब तक रहना पड़ेगा?
अब तुम्हें यहां रहने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि जो इंफॉर्मेशन तुम मुझे देते रहे उससे मेरे आदमी ने वीरेंद्र और उसके साथियों को खत्म कर दिया और कल प्रताप को लेकर वो बाड़मेर आ रहा है। इसलिए अब तुम आजाद हो।
हाँ?
हाँ?
कितनी अजीब बात है, कहानी जहां से शुरू हुई आज वहीं खत्म होने वाली है।
लगता है आप इस जगह से वाकिफ हैं।
अब तुमसे क्या छुपाना, यही वो जगह है जहां से हमारा बिजनेस शुरू हुआ और यही वो जगह है जहां मौत हम तीनों को छूकर चली गई।
कैसे?
था एक हराम ज्यादा मेजर विजय मल्होत्रा, साला अपने आप को देश का रखवाला समझता था। उसने हमें पकड़ लिया। अगर वक्त पर डीके नहीं पहुंचता तो वो हम तीनों को खत्म कर देता। बहुत ताकत थी उस कुत्ते में, लेकिन किस्मत हमारे साथ थी। हमने भी उस हरामजादे को ऐसी मौत दी कि वो एक मिसाल बनकर रह गई।
क्या किया था आपने?
देशभक्त को देशद्रोही साबित किया था। सुअर के बच्चे की लाश तक नहीं जलने दी हमने।
आज भी कुछ लाशें गिरेंगी जिनकी चिता नहीं जलेगी।
यस, डीके और उसके साथियों की। <laughs> गाड़ी क्यों रोक दी?
इस मंदिर में एक देवी पिछले 20 सालों से बैठी है। सुना है जो उसके दर्शन कर ले उसकी मनोकामना जरूर पूरी होती है। आइए दर्शन कर ले।
दर्शन तो हम जरूर करेंगे, ताकि डीके की लाश के दर्शन भी जल्दी हो जाएं।
20 साल से अपने लिए घृणा और तिरस्कार भरी आंखें तो मैंने रोज देखी है, लेकिन आंसू भरी आंखें तो पहली बार देख रही हूँ। राजू,
माँ,
राजू, राजू,
माँ,
20 साल तक अपने से दूर रखा, माँ होकर भी तुझे माँ का प्यार नहीं दे सकी। मुझे माफ कर देना राजू, मुझे माफ कर देना बेटा।
नहीं माँ, तुम मुझसे दूर नहीं थी। ये देख, देख, तेरे चरणों की धूल हमेशा तेरा आशीर्वाद बनकर मेरे साथ रही। माँ, अब तेरी प्रतीक्षा और मेरी प्रतिज्ञा पूरी होने का समय आ गया है। देख, देख मैं यहां किसे लाया हूं।
तुम मां बेटे इस गांव में नहीं रह सकते।
ये यहां से ऐसे नहीं जाने वाली। इसके माथे पर एक ऐसा दाग लगाना होगा कि किसी को मुंह दिखाने लायक ना रहे।
राजू, राजू छोड़ दो, मेरे बच्चे को छोड़ दो, मेरे बच्चे को छोड़ दो।
गीता,
मैं इसी देवी का बेटा हूं। ये वही देवी है जिसके माथे पर सिंदूर की जगह तुम लोगों ने बदनामी का दाग लगाया था। मैं उसी विजय मल्होत्रा का बेटा हूं जो शहीद होकर भी तुम लोगों की वजह से देशद्रोही कहलाया। जानता है मैं तुझे यहां क्यों लाया? ताकि जिस धरती पर धरती की सबसे बड़ी नाइंसाफी हुई, इंसाफ भी उसी धरती पर हो। और सालों से इंसाफ के लिए इस वीराने में तपस्या करती मेरी मां आज अपनी आंखों से इंसाफ होता देखे। प्रताप! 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 इंसान मर जाते हैं प्रताप सिंह, मगर आवाजें कभी नहीं मरती। सुन, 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 गौर से सुन, इस रेत में मेरे बाप के तड़पने की आवाज सुन, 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 अपने बाप के लिए एक बच्चे का रोना बिलखना सुन, तूफान में अपने पति को ढूंढती एक मां की चीख सुन, सुन, गौर से सुन मेरी मां की चीखें, सुन, सुन, सुन मेरी मां की चीखें।
ठीक है
ठीक है नहीं जसवंत, निकाल।
जसवंत,
मैं तुझे बहुत पहले ही पहचान गया था।
जसवंत, तू यहां आया नहीं, लाया गया है। राजू के प्लान के मुताबिक मैंने तुझे प्रताप के आने की खबर दी, जानबूझकर तुझे छोड़ा, क्योंकि हम जानते थे अपने बिजनेस के लिए तू इसे बचाने यहां जरूर आएगा। और क्योंकि जसवंत को कानून की माफी मिल चुकी है, तू यह काम जसवंत बनकर नहीं बल्कि डीके बनकर करेगा। दुगने हिस्से के लिए तू अपने साथियों को धोखा दे सकता है जसवंत, हमको नहीं। You are under arrest.
तू क्या समझता है अपने आदमियों को बचाने के लिए जसवंत अकेला आएगा?
मुझे चीखें सुनवा रहा था, हैं? मुझे चीखें सुनवा रहा था। चीख, तू चीख, अब तू चीख। जसवंत, ये कमीना मेजर विजय मल्होत्रा का बेटा है।
इसका बाप मर के यहां दफन हुआ था, इसे जिंदा कर दो।
भाग जसवंत, नहीं तो ये हमें मार डालेगा।
हमें मत मारना, हमें माफ कर दो।
राजू, मैं तेरा ससुर हूं बेटा, क्या तू अपने ससुर को मारेगा? नहीं नहीं राजू नहीं।
मैं तुम लोगों को नहीं मारूंगा।
कितना कितना रहम दिल है।
आखिर आखिर मेरा दामाद है।
ऊपर देखो।
नहीं, अरे ये गिद्धों में नोच नोच कर जिंदा खा जाएंगे। राजू राजू राजू, तू हमें गोली से मार दे। राजू
गोली से मार दे मुझे, जान से मार डाल, भगवान का वास्ता है तुझे।
मैंने कसम खाई थी कि तुम लोगों को ना चिता की आग मिलेगी ना धरती मां की गोद।
नहीं राजू, नहीं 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 राजू। राजू, मैंने तेरे देशभक्त बाप के खिलाफ झूठी गवाही दी थी, संगीनों से गोद गोद के मारा था। असली गद्दार तो हम हैं। जल्दी रिवॉल्वर निकाल और मार डाल मुझे। अरे तू तो पढ़ा लिखा है, समझदार है, मारता क्यों नहीं?
गांव वालों, हम सारे जुर्म कबूल करते हैं, इनकी दो से हमें बचा लो, हम चल भी नहीं सकते, हमें मार डालो।
अरे रुक जा, रुक जा, कहाँ जा रहा है तू? अरे तेरी देवी जैसी माँ के माथे पर मैंने लिखा था कि उसका पति देशद्रोही है। अरे तू भी मेरे माथे पर गोलियों से लिख दे कि मैं कुत्ता हूँ, कमीना हूँ, सुअर हूँ।
रुक जाओ, गांव वालों, रुक जाओ।
हमें छोड़कर मत जाओ गाँव वालों।
गार्ड जनरल सैल्यूट, सलामी शस्त्र।